स्वागत है आपके अपने YouTube channel Winners Education Point पर। आज का जो हमारा वीडियो है वह हमने प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखकर बनाया है, जिसमें हमने मध्य प्रदेश के इतिहास MP special हमारा जो वीडियो है जिसमें हमने मध्य प्रदेश के इतिहास से संबंधित प्रमुख प्रश्नों को रखा है। साथ ही साथ हम ऑप्शन भी देंगे ताकि आप परीक्षा में कंफ्यूज ना हो और सही ऑप्शन पर ही टिक लगाएं। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारी वीडियो को लाइक एवं शेयर भी कर सकते हैं। एवं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स यूनिट सेवन में कृषि उत्पाद तकनीक, खाद्य प्रसंस्करण, मानव शरीर संरचना, विज्ञान एवं पर्यावरण, राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम के साथ साथ यूनिट नाइन में साइबर सुरक्षा, social networking site, artificial intelligence, robotics, electronic प्रौद्योगिकी आदि के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। यूनिट एट की, यूनिट टेन की पीडीएफ भी आप हमसे परचेस कर सकते हैं। साथ ही साथ जनजाति की पीडीएफ भी है, मुख्य परीक्षा के नोट्स भी हैं जिन्हें आप परचेस कर सकते हैं। तो आज ही आप हमारे नोट्स परचेस करें। आज की वीडियो पर चलते हैं। मध्य प्रदेश का इतिहास MP special वीडियो। भोपाल का युद्ध किस वर्ष हुआ था? इसके ऑप्शन से पहला है ए सत्रह सौ अड़तीस ईस्वी में, बी सत्रह सौ चालीस ईस्वी में, सी सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में और डी सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है सी सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में। भोपाल का युद्ध सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था। चंदेल राजाओं द्वारा निर्मित खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर किस धर्म से संबंधित हैं? इसके ऑप्शन हैं ए वैष्णव, बी शैव, सी जैन, डी ऑल। तो इसका राइट आंसर है डी ऑल। चंदेल राजाओं द्वारा निर्मित खजुराहो के प्रसिद्ध मंदिर वैष्णव, शैव एवं जैन तीनों धर्मों से संबंधित हैं। संगीत के प्रसिद्ध ग्रंथ मान कौतूहल की रचना किसने की थी? A Man Singh, B Abul Fazal, C Kirti Singh, D Shekhar Dev. इसका राइट आंसर है ए मानसिंह। संगीत के प्रसिद्ध ग्रंथ मान कौतूहल की रचना मानसिंह जी के द्वारा की गई थी। भोपाल का जलियांवाला कांड कब हुआ? ए चौदह जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, बी चौदह जनवरी उन्नीस सौ उनचास, सी चौदह जनवरी उन्नीस सौ पचास, डी चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बी चौदह जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भोपाल का जलियांवाला कांड हुआ था। सोहावल का नरसंहार या माजन गोलीकांड प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? इसके ऑप्शन हैं A Satna, B Hoshangabad, C Rajgarh, D Raisen. इसका राइट आंसर है सतना। सोहावल का नरसंहार या माजन गोलीकांड प्रदेश के सतना जिले से संबंधित है। ग्वालियर के सिंधिया वंश का संस्थापक कौन थे? A Jivaji Rao, B Ranoji Scindia, C Madhavrao, D none of these. तो इसका राइट आंसर है बी राणोजी सिंधिया, जो कि ग्वालियर के सिंधिया वंश के संस्थापक थे। चंद्रशेखर आजाद का जन्म स्थल कौन सा है? A Pichora, B Harda, C Birsinghpur और डी भावरा। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि कई कंपटीशन एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका राइट आंसर है डी भावरा।
भावरा जो कि चंद्रशेखर आजाद जी का जन्मस्थल है, भावरा का परिवर्तित नाम चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया है। एवं महू जो कि डॉक्टर अम्बेड भीमराव अंबेडकर जी की जन्मस्थली है, उसका नाम अंबेडकर नगर कर दिया गया है। सम्राट अशोक की पत्नी का जन्म कहाँ हुआ था? A Dhar, B Chhindwara, C Singrauli, D Vidisha. इसका राइट आंसर है दोस्तों डी विदिशा। सम्राट अशोक की पत्नी का जन्म विदिशा में हुआ था। चंद्रगुप्त द्वितीय की द्वितीय राजधानी कहाँ थी? A Sanchi, B Maheshwar, C Ujjain और डी विदिशा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों सी उज्जैन। चंद्रगुप्त द्वितीय जो है उनकी द्वितीय राजधानी उज्जैन थी। 1517 ईस्वी में ग्वालियर के राजा विक्रमजीत तोमर को किसने हराया था? A Sher Shah Suri, B Mohammad bin Tughlaq, C Ibrahim Lodi, D none of these. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सी इब्राहिम लोदी, जो कि 1517 ईस्वी में ग्वालियर के राजा विक्रमजीत तोमर को इब्राहिम लोदी ने हराया था। बालाघाट में लॉन्ज लौंजी का किला किस राजवंश से संबंधित है? A Kalachuri, B Maurya, C Chandel, D Gond. तो इसका right answer D Gond. Balaghat में लौंजी का किला गोंड राजवंश से संबंधित है। यहाँ पर हम आपको जानकारी दे दें कि जो हमारे नोट्स हैं वह हैंड रिटर्न हैं, टॉपर्स के द्वारा बनाए गए हैं और साथ ही साथ टू रिपाइन नोट्स बहुत तैयार किए गए हैं, जिनमें हमने आपको सारगर्भित नोट्स देने का प्रयास किया है। साथ ही साथ आप हमारी 50 F L T test series एवं एक करंट अफेयर्स की पीडीएफ है जिसमें 2020 का पूरा करंट मिल जाएगा। उसी का पार्ट टू है जिसमें जनवरी 2021 से अप्रैल 2021 तक का करंट मिल जाएगा। एवं एक जो अन्य रामबाण पीडीएफ बनाई गई है उसमें आपको मध्य प्रदेश एवं भारत की संपूर्ण जानकारी, पुरस्कार, प्रमुख व्यक्तित्व आदि की जानकारी, खेल से संबंधित संपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त हो जाएंगी। चलिए चलते हैं, देखते हैं हमारे अगले प्रश्नों पर। परमार वंश के किस शासक के शासनकाल से मालवा के स्वर्ग का स्वर, स्वर, स्वर्ण युग का प्रारंभ हुआ? इसका राइट आंसर है बागपति मुंज, बी नागभट्ट द्वितीय, सी नरेश गोविंद, डी सियक द्वितीय। इसका राइट आंसर है बागपति मुंज। परमार वंश के बागपति मुंज शासक के शासनकाल से मालवा के स्वर्ण युग का प्रारंभ हुआ। सोलहवीं शताब्दी में निमाड़ में स्वतंत्र फारूकी राजवंश की स्थापना किसने की थी? इसके ऑप्शन है A Narendra Govind, Naresh Govind, B Malik Raja, C Nasir Khan, D Dilawar Khan. तो इसका राइट आंसर है बी मलिक रजा। सोलहवीं शताब्दी में निमाड़ में स्वतंत्र फारूकी राजवंश की स्थापना मलिक रजा जी ने की थी। त्रिपुरी के कलचुरी वंश के सबसे प्रतापी शासक कौन थे? A Malik Dev, B Akshay Bhatt, C Karnadev, D none of these. तो इसका राइट आंसर है सी कर्णदेव। त्रिपुरी के कलचुरी वंश के सबसे प्रतापी शासक कर्णदेव थे।
बघेल राज्य के किस शासक ने अपनी राजधानी बांधवगढ़ स्थानांतरित की थी? इसके ऑप्शन है दोस्तों A Sahdev, B Veer Sahdev, C none of these, D Ramchandra Dev. इसका राइट आंसर डी रामचंद्र देव जी ने बघेल राज्य के रामचंद्र देव शासक ने अपनी राजधानी बांधवगढ़ स्थानांतरित की थी। निम्नलिखित में से कलचुरी वंश के किस शासक को हिंद का नेपोलियन कहा जाता है? A Karna Karnadev, B Akshayvat, C Lakshmi Karna, D none of these. तो इसका राइट आंसर है ए कर्णदेव। कर्णदेव कलचुरी वंश के ऐसे शासक हैं जिनको हिंद का नेपोलियन भी कहा जाता है। महिष्मती नगर को किसने बसाया था? ए अहिल्याबाई, बी है राजा, सी कीर्तिवीर अर्जुन, डी शत्रुवती। तो इसका राइट आंसर है बी है, है राजा ने महिष्मती नगर को बसाया था। परमार वंश के किस शासक ने अपनी राजधानी उज्जैन से धार स्थानांतरित की थी? A Bhoj, B Udayaditya, C Bair Singh द्वितीय, डी उपेंद्र। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सी बैर सिंह द्वितीय, जो कि परमार वंश के शासक बैर सिंह द्वितीय ने अपनी राजधानी उज्जैन से धार स्थानांतरित की थी। परमार के परिवार को स्थापित करने का श्रेय किन शासकों को दिया जाता है? A Rashtrakuta, B Maratha, C Shaka, D Satavahana. तो इसका राइट आंसर है राष्ट्रकूट। परमार के परिवार को स्थापित करने का श्रेय राष्ट्रकूट शासकों को दिया जाता है। नवसाहसांक चरित की रचयिता कौन है? A Parimal, B Panini, C Keshavdas, D Raja Bhoj. तो इसका राइट आंसर है परिमल। नवसाहसांक चरित के रचयिता परिमल जी हैं। आज के इस वीडियो में महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सर्वप्रथम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवं शेयर करें। Facebook, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, Telegram पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं एवं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारी मुख्य परीक्षा के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं, प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं एवं हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस उस पर कॉन्टैक्ट करके भी आप हमारे नोट्स परचेस कर सकते हैं। देखते हैं आज के जो हमने प्रश्न को देखा है, आगे ही ऐसी महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला हम जारी रखेंगे। उसी क्रम में हम एक बार इनका रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपके लंबे समय तक याद रहे। भोपाल का युद्ध सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था। चंदेल राजाओं द्वारा निर्मित खजुराहो का प्रसिद्ध मंदिर वैष्णव, शैव, जैन तीनों धर्मों से संबंधित हैं। संगीत के प्रसिद्ध ग्रंथ मान कौतूहल की रचना मानसिंह जी के द्वारा की गई थी। भोपाल का जलियांवाला कांड 14 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। सोहावल का नरसंहार या माजन गोली कांड प्रदेश के सतना जिले से संबंधित है। ग्वालियर के सिंधिया वंश के संस्थापक राणोजी सिंधिया हैं। चंद्रशेखर आजाद का जन्मस्थल भावरा गांव है। सम्राट अशोक की पत्नी का जन्म विदिशा में हुआ था। चंद्रगुप्त द्वितीय की द्वितीय राजधानी उज्जैन थी। पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में ग्वालियर के राजा विक्रमजीत तोमर को इब्राहिम लोदी के द्वारा हराया गया था। बालाघाट में लौंजी का किला गोंड राजवंश से संबंधित है। पाल परमार वंश के बागपति मुंज शासक के शासनकाल से मालवा के स्वर्ण युग का प्रारंभ हुआ। सोलहवीं शताब्दी में निमाड़ में स्वतंत्र फारूकी राजवंश की स्थापना मलिक रजा के द्वारा की गई थी। त्रिपुरी के कलचुरी वंश के सबसे प्रतापी शासक कर्णदेव जी हैं। बघेल राज्य के किस शासक ने अपनी राजधानी बांधवगढ़ स्थानांतरित की थी? इसका राइट आंसर है बघेल राज्य के शासक रामचंद्र देव जी ने अपनी राजधानी बांधवगढ़ स्थापित की थी। निम्न में से कलचुरी वंश के किस शासक को हिंद का नेपोलियन कहा जाता है? तो कलचुरी वंश के शासक कर्णदेव जी को हिंद का नेपोलियन कहा जाता है। महिष्मती नगर को हैहय राजा के द्वारा बसाया गया था। परमार वंश के वीरसिंह द्वितीय शासक ने अपनी राजधानी उज्जैन से धार स्थानांतरित की थी। परमार के परिवार को स्थापित करने का श्रेय राष्ट्रकूट शासकों को दिया जाता है। नवशाह शांकचरित के रचयिता परिमल जी हैं। आगे के भी ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम देखेंगे और आप इसी प्रकार हमारे चैनल पर कंटिन्यू बने रहें, क्योंकि हमारा चैनल आपके लिए विश्वसनीय है और हम आपके प्री मेंस और इंटरव्यू तीनों की तैयारी घर बैठे हमारे नोट्स एवं वीडियो के माध्यम से कराते रहेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे आप हमारे साथ यूं ही जुड़ी रहेंगे।